दिल पाकिस्तानी है, दिल पाकिस्तानी दिल अपना पाकिस्तान की तरफ से मैं आपको छाउदीद कहती हूँ देखते रहे हूँ दिल अपना पाकिस्तान वसेंपर कि टन crispy दोग, हसेंपर अच्छ opensीन, हसें इस्पर प्लyse कि मैंुन, हसेंपर अथिक我 इस्ति होड बियार और साधिक्स, अवर कि पर इजब हेँलने को onnenई हुऊ कुन सा 녹 zekerना ये एट कि एे लेगे डिय Verb इन विति Прार्द गल्री ज चिलीत हमसे जमाना है हमसे है जहान जुर्ध औ औ हिम्मझ में हमसा है कहान हमसे जमाना है हमसे है जहान जुर्वत तो हिम्मत में हमसा है कहां हमसे समाना है हमसे है जहां जुर्वत तो हिम्मत में हमसा है कहां अपना ही चरचा दर्दी से आसमा अपनी शुचात दुनिया नेवारी है दिल पाकिस्तानी है दिल पाकिस्तानी चार्ट समोसे या गोलगपे खाने का दिलचारा हो या हलवा पुरी का मूड हो तो आईए पाफ पंजाब स्वीट्स और उंदा मिठाईयों का लुथ उठाइए मिठाईया ननिमको चनापुरी गेटरिंग और बहुत कुछ पाग पंजाब स्वीट्स, 128 और 96 के कॉरनर पर, पाग पंजाब स्वीट्स. हमसे जमाना है, हमसे है जहाँ, जुर्वत और हिम्मत में हमसा है कहाँ? हमसे समाना है, हमसे है जहाँ, जुर्वत और हिम्मत में हमसा है कहाँ? अपना ही चर्चा, दर्दी से आत्मा, अपनी शुचात, दुनिया ने मानी है दिल अपना पाकिस्तान के साथ, मैं हूँ डॉक्टर हुमामीर और मेरे साथ है इन्तखाब हमद आपके साथ देखना है यह अपिसोड लेकर हाँ बिल्कुल नाजरीन और मासा बहुत अच्छा आप देखने के हमसे बहुत अच्छा एक रोशन दिन है इस दुछा के बहुत कलर्स हैं और इंज है यह रस्त है मगर जो होती है वैसी तूरी नहीं आई है और वेदर भी चेंज नहीं है पहार भी लेट इस दफ़ा तो भार लेट होरी यह यह जो हम एधर चेंज हो रहा है कुछ नो कुछ नो कुछ चेंज आ रही है दुनिया के बहुत अच्छा है यह जह ज़े जिए अजी पात है कि युज्वली सप्टेमबर ऑप्टुबर कैनेडा में वह ठंड होते हैं यहां वैनकुबर में तो हीटर चलने शुरू हो जाते हैं, सप्टेंबर रंड में हीटर चलने शुरू हो गए थे हुट नाद रिखनी थे हैं यह नादेन मुझे हंसी इसलिए आ रही है कि वागी वह लोग जरू है अग्र मुझे कंभल ओ ने शुरू कर देते हैं वेहां पूर वार है만 आए तुनमुन्ट नाजर नहिए आए तक course to match हमार्जन मार्श हाई। तक इ सक का दिंवा की तरह से घृति जाान दिया से बपती पूरी तरह पूरे हैं । लूट चाहरे में गार के तक सुरह औरमामुले बदोस में जो है किसी भी हालत में जाहे दिन चोटे हों जब भी सूरज जो है वह भूट थी अच्छा लगता है हाँ सूरज तो जाहरे के स्वस अपनेरजी है और सूरज जो है और विटमन डी बिलता है तो बात हो यह नाजरीन वासम की देखे रहे है दिल अपना पाकिस्तान सबस्ट जाइब रदेगाल अट्ट जाज प्रूट जाहर को में हों जाहर और में ऑनान च्तहीं है सबस्टियणे जो ही एंच व बात वाज जाज बात बवेशने है जोज करे लिएम पार्षिए लिए पार्षिए मैं ये विए लाव वेड़ फैंसरेश इंवाइब फैंस अप्रषिए इन आध्रफिए artisanal message send a message to these kids and in Islam it is switch sure let's help the road and give people let's do it together thank you I still want to take a minute to talk about a fundamental right the right to security the right to life we've all दो से हिपलती पर लिन्मर निन्मा दो इता है इनम गारों क्षेम क all-ग्रॉस चानदा इस इसने वर इनाग़ निछित नादाफ ब में चानदाइ अप्राय्सित अचर्ग बहुतों इनवाँ इस चानदाइ इस अचारी जाँ च्टीड बहुतों अबेदी खिद दियुवर इसने एन या इस य्ज़। कि अ बेढ़ाओ पन्डिव पन्री पर्टेट रर्टा और कि अजन गयाँ यमिव लुब लाट इना जम पन्प रिव शायज रिंट अजोडनाओ व्यम्हांद जा इन खृति इन झाल कर दोने हैं इन धानन्स हुट पर इने खिक अण्सटूची the human rights abuses that are occurring I myself as a member of the international human rights subcommittee in Ottawa I've been working on this very specific issue for the past two years and we provided recommendations to the government of Canada and we continue to be engaged and we continue to work very towards ensuring that the displaced persons the Rohingya minority are at the very least have the basic necessities are at the very least have the security at the very least can can be able to flee and to be able to eat and then to take care of their children and we continue to work on that matter so I encourage all you to really engage on this issue and to be aware and and to to do your part and says I am doing my part because quite honestly I feel that this world is nothing if if we don't all give our one drop to to the building of it the world that we leave today is going to be the world that our children are going to grow up in tomorrow and let that little boy who was my father wanted a better world and so he educated himself he educated his children so that they could contribute to the building of a beautiful world that is Canada that is Pakistan that is so many other countries that is humanity that you all are part of so I want to thank you all in advance for all of the great work that you're doing for the Citizens Foundation I want to thank you all for your engagement in the Rohingya issue we're going to have fundraising on October 6 for the people of Korma actually we took this initiative because we feel that the world peace is in jeopardy and humanity is in disaster and we need people with hearts to take action be part of it come to the fundraise donate generously and participate and show the word that we care about humanity we want humanity to keep them a stable status thank you Dil Atna Pakistan as well as a representative and I'm a more than a leader in the world and I'm a more than a player in the world and I'm a very surprised and I'm a very surprised and I'm a more than a जिसे जनरली अगर हम बात करें तो पूरी दुनिया में ऐसा लगते है कोई क्राइसिस आया है और हर तरफ गोया एक मुसीवत है आलाम है परिशानी है और कुछ जुम का बाजार गर्म है कहीं भी हमें ऐसा नजा नहीं आता है कि कोई पीस हो कोई हामनी हो और लोग चैन से रह है जी बिल्कुल ऐसे लगता है कि देखें जंगल का भी यह कानून होता है ना सिरफ भूका जानवर जो है वह दूसरी अपने हमनसल को नहीं मारता पहले नंबर पे और फिर वह दूसे जानवर ओंपर अटेक करता है और जब पेड भर जाता है तो भूका जानवर बिला जावी हो जाती है कि वो दूसरे इंसान पर जुल्म करता है तो अब इस वज़े से काफी दुनिया में आप देखिए की तादाद बढ़ती जा रही है लोग है वो बीगर मुमालिक में पना हासल कर रहे हैं पना गजीनों की तादाद बढ़ती जा रही है और मैंने यह हुआ यह देखिए कहिं जिन मुलकों के दर्मयान में एत्निसिटी की डिफेंट एथने सेटी के लोग रहते हैं वह डिवाइड़ीज होते हैं मौमन बॉर्टर्स के क्रास एं दूना तरफ होते हैं वह लोग और उनको वोही लोग ज्यादा ट्राबल में है जासे आप रशुल मे देख लें लेकिन अ बर्मा वालों ए तो गडिया से लोग आते हैं के आप देखिए ये वह काफी इम्मिग्रन्स यहां पर आते हैं पना गजीन जरेगुजीू आते हैं पेशले दिनों सीरियन का बहुत बड़ा इंसलक्स था कि सीरिया से लोग आरे थे पनागर जिञ्स अब इस वक एक जो न्या मसला खड़ा हुआ है मसला तो पुराना है लेकिन इस वक दुनिया के सामने जो है इस वक आया है वो आफ दुने वो पंगलादेश पहुंचे हैं। जिसके जितनी सटाइत है जितनी सकत है वो वहां जा रहा है। तो एक क्रैसिस का आलम है बर्मा में और उसपर पुरी बुरी दुन्या में एक पहस जाड़ी है। को दिस्पलेइग दो कोई बात नी कि स्ट्रेस हो रहे है तो कोई बात नी की कोई बात को प्रकु रहा है उनके बिम्स तो कि निका रा गया अब जो एक हो रहा है Beast में दिumm该 मैं जो मार जा रहा है इसनी starting प्रोग्राम हो रहा है और वहिक है कर दो तफसीलात वो रोहिंगय मसल्मानों के हवाले से ही है। तो नदरीन फ्राइड़े 6 अक्टूबर को ताज बैंकुट हॉल में इसलामिक रिलीफ वालों ने यहां पर एक फंडरेजिंग रखी है और वो फंडरेजिंग रोहिंगय मसल्मानों के लिए है। अश्य हुए हुआ ही के विए हुए है पर द germana के सीध गार्त जयतको जो घुए हैं हुए हुए क। I just want to look at you and I want to tell you how humble I am and I don't know if I'm worthy to stand on this day as to speak after your speech you are amazing you are the pride and joy of your parents and your grandparents and generations of Rwanda and you are the pride and joy of your nation God bless you to my colleague, my Muslim brother the boxer to my Muslim brother the poet it's a little bit difficult to stand here and talk especially if one isn't a public speaker and I'm not a public speaker but the words that you gentlemen expressed a few moments ago flow magnificently, beautifully and you also are a shining light and a pride and joy to your nation to Islam, to the Muslim people to all freedom loving people around the world and to all of Canada God bless you I've traveled around the world and I've seen a lot of good things in the world and I've seen a lot of bad things in the world I do a lot of humanitarian work I do a lot of humanitarian work I do a lot of humanity because I was born I was bred and I was raised Jewish in a Jewish family in Kitchener, Waterloo and my Judaism and my Jewish roots proclaim that I am my brother's keeper I am my brother's keeper and my brothers are the Rohingya that are suffering today in this world Thank you Michael Lublin Thank you very much So I stand before you with 3,500 years of history of persecution of racism of wrongs of the inquisitions of the Holocaust and I'm here to tell you today my Muslim brothers and sisters it's time that we stand up and we say to the government of Burma and we expect the Canadian government to hear us enough is enough The current and the horror and the genocide and the ethnic cleansing is going to stop and it's going to stop right now or you will never never ever forget our voice Thank you 3,500 years of destruction and war has to come to an end I am my brother's keeper what I do for myself I do for everybody and I also expect the same in return I want to say that the I want to say United States Supreme Court Justice Antonin Scalia when he finished visiting as a young man the concentration camps of Dachau he said something very interesting he said progress is not inevitable progress is not inevitable progress is not inevitable in other words nothing really had changed in thousands of years in the world if we want change we have to work for change if we want our voices to be heard we have to stand up and proclaim our voices loud and clear so governments around the world hear our cry the great Nobel laureate Elie Wiesel who survived the Holocaust had said what is the opposite of love everybody thinks the opposite of love is hate the opposite of love is not hate the opposite of love is indifference indifference and not one Canadian can stand up and say I'm indifferent to what's going on in Burma with the Rohingya if we remain neutral then the oppressors are the victors we cannot be neutral neutrality is not an option for us if we remain neutral the tormentors win not the tormented not the victims so we will continue we will work together you have my word you have my money you have my heart you have my soul and you have me to attend every single event and I want to make sure that there are much more events and that every one of you please please go to your fellow Canadians that were born and raised in Canada and bring them to this beautiful function this beautiful event today let them celebrate the greatness of your nation the greatness of the Rohingya people but let them also let them feel our pain let them hear our suffering words and let them stand up with us and proclaim that one day one day the Rohingya people will be free free at last in their own nation God willing God bless you all and thank you and thank you good Thank you We are here with the Lord with the Lord and the Lord today We are here to talk about with the Lord his new life इसलामी तो उस सिल्सले में लिए अबडरह्मान साब और बात करेंगे, वाक्या पॉपर बात करेंगे, और ब्रीफली यह जानने कोशिशिश करेंगे कि महरम जो इसलामी साल है उसकी क्या हमियत है, असलाउआप अलेकुम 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 असलाम वर व बरकात हो, आप के लिए और इन्वाइट करने के लिए इंतिखाब साब आप कभी सिदीगी साब आप कभी और मैं आप हजरात को पहले मुबारिक बात देता हूं आपने एक बहुत प्यारा प्रोग्राम शुरू किया है देल अपना पाकिस्तान और मेरी दौा है कि हापस में मज़ीद तरकी करें शुक्री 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 आप तो मुलाना साब जैसे कि इसलामी साल अभी शुरू हो चुक है महरम और हमारे सब कम्मुनिटी के लोग और मुसल्मान और पाकिस्तानी और दीगर कंट्री से जो मुसल्मान लोग आए में करे नियु जन्रेशना उनको क्या बताना बताना चाहिए कंटे raph, दो मुसल्मित आई नियो ननद्रम सबसे पहले अप तौनों को या को घृप डिर्स के लिस फघलाक Осब है कमारे में कुछ भिज़ने चाहेंगे बीजने 1437 हिजरी खतम हो गया 1438 हिजरी शुरू हो गया है अलहम दिल्लाँ अल्हा जो गुजरववव साल है उसकी कमे कोता है यह मौफ फरमा दे और आने वले साल को अल्हा तमाम मुसल्मानों के लिए और पूरे आलम इसलाम के लिए पूरी दुनिया के लिए लिए अल्हा इसको अमन का साल और खुशी का साल बनाए बिल्कुर इसलामी केलेंडर का पहला महीना मुहर्म का महीना कहलाता है और महर्म से ही हमारा साल शुरू हो जाता है और ये जो पहला महीना है मुहर्म का मुहर्म के माने होते हैं इहतिराम वाला तो इसको मुहर्म इसी लिए कहते हैं कि इसके अंदर बहुत सारे ऐसे तारीखी वाकियात है जो हमारे मजभ इसलाम के साथ रिलेटिड है और कुछ ऐसे वाकियात हैं जो तारीखी हैं, इसलाम से पहले के हैं, उनका तालुक भी इसी महीने के साथ है इसलिए इसको इहतिराम अला महीना मुहर्म के नाम से इसको जाना जाता है और मुस्लिम शरीफ की whipping आदीथ की नाम से थे जाना बीप आजा है इसको अल्ला का महीना कहा शहर लग ó अच्छी मेहना एफ़न जैसे बयत लगो खानकाबा को कहते हैं अल्ला का गषर है रसूल ल्लाह, हमारे प्यारे नभी पाग सल लाहु आल्यू वासलम को कहते हैं कि वो अल्लाह के रसूल हैं तो इसी तर महर्म को अल्लाह का महीना कहते हैं अच्छा ये तो नही नालिज में दाफ़ गया है तो इसकी बहुत बड़ी फजीलत इसी वज़ा से है कि एक तो इससे हमारा इसलामी कैलेंडर शूरू हो जाता है बिल्कुम नए साल की शुरुआत है और दूसरी बात ये है कि इसके अंदर जो दस महर्म है जिसको यो में आशूरा कहते है उसकी बड़ी फजीलत आई नभी पांच वाली वसल्म ने अशूरा के दिन रोजे की फजीलत बयान फरमाई कि इस एक रोजे से ल्ला पिछले एक साल के गुना मौफ कर देता वाँ एक साल के गुना मौफ हो जाता या अभी रमजान में आपने गुना मौफ कर वाए अब मौर्रम के अंदर फिर जब आपने अशूरा का रोजा रखा तो अशूरा का एक रोजा रखने से ल्ला पिछले एक साल के गुना मौफ कर देता इतनी बड़ी फजीलत है और दस मौर्रम अलहराम ये हमारी जो तारीख है इनसानियत की तारीख है उसके इतिवार से ये बहुत अहम दिन है अच्छा अच्छा अदम अलही सलाथ उसलाम को अलह ताला ने हशूरा के दिन पैदा किया जमीन और आसमान की तखलीख भी इसी दिन हुई अच्छा यानि कि दस मौर्रम को अच्छा भी दस मौर्रम की इतनी अहमियत है नाजरीन तो यहां पर देखें कि मौलाना अब्द्राह्मान साब कितनी अच्छी वात है मौर्रम के बारे में बदा रहे हैं तो यह प्रोग्राम जारी रहेगा इनसे वाकियात भी मालूम करेंगे तो यहाँ पर हमें एक लेनी है ब्रेक तो मिलते हैं ब्रेक के बाद देखते रही है दिल अपना पाकिस्तान इसराइल को अल्ला ने फिरोन के अजाब से और उसकी तकलीफों से निजात दी उसके जल्म से निजात दी तो वो भी 10 महरम और हराम यहाँ पर देखें कि मुलाना अब्राइमान साथ कितनी अच्छी बात है मैं महरम के बारे में बदा रहे हैं तो यह परोग्राम जारी रहेगा इन से वाकियात भी मालूम करेंगे तो यहाँ पर देने है ब्रेक तो मिलते हैं ब्रेक के बाद देखते रहिए दिल अपना पाकिस्तान वेल कम बैक नाजरीम दिल अपना पाकिस्तान के साथ दुपारा हाजिर हैं एक हैंज हैंज। मुलाना अबुर्रहमन शथा नभी मुलाना अबुर्मान अबुर्णा था साथ? जी प्लीजाए भीजिए एफ लिए जायत विल्यों वे इन तर फे ये शूना मेंट साथ? ज भीफ निए फंदानी अबुर्णास ओंगे। 12 months which is starting is our calendar from January to December same thing Islamic calendar is starting from Muharram to Zilhajj so Muharram is the first month of Islamic calendar which is already started and the year was 1437 which is already finished mm-hmm and now 1438 Hijri is started Muharram first of all because this is the first month of Islamic calendar so that's that's why it's a very important month secondly because in this month the tenth of this month is called Yawm-i Ashura and Yawm-i Ashura is a very historical day in Islamic history and prophet sallallahu alayhi wasallam he used to fast 10th of 10th of Muharram Yawm-i Ashura and he advised his followers that everybody should fast on this day because fasting of this one day delete the sins of holy oh yeah that's the benefit and and the prophet sallallahu alayhi wasallam also said that it would be better if I would be alive next year so I will fast today 9 or 10th or 10th or 11th of Muharram al-Haram so that's why Yawm-i Ashura is important because of this one day that Allah subhanahu wa ta'ala gives so much fazeelah to this one day that if you fast this one day it will delete the sins of whole year secondly because Adam alayhi salatu wasallam is created on this day until the tenth of Muharram Allah rabul alameen created whole universe town tenth of Muharram al-Haram and in one narration of prophet sallallahu alayhi wasallam he said that the day of judgment will be also taking place on same day there will be 10th of Muharram al-Haram so the beginning of this universe is started from this day and the end of this universe will be on same day that's why it's a very important day and on the first of Muharram the sacred Khalifa of Islam say in Omar Farooq he was martyred in this in this month so there is also a very sad story certainly the it was the grandson of Rasulullah sallallahu alayhi wasallam the son of Sayyidina Ali and the story famous story which is called the Battle of Karbala so that's very important and tragic incident happened in the history of Islam so the viewers have seen that the heart of Pakistan here we have done a very good story here and Moulana sahab has explained us and told the importance of Muharram so thank you you have made me thank you thank you, you have made me, and with my new wishes and advice you have made me, we have made us a very good job once again to you and you and your viewers also happy new year for me, happy new year for me new year for you and तो आईए पाक पंजाब स्वीट्स और उम्दा मिठाईयों का लुट्फ उठाईयों का लुट्फ उठाईयों चनापूरी, गेटरिंग और बहुत कुछ, पाक पंजाब स्वीट्स, 128 और 96 के कॉर्नल पर, पाक पंजाब स्वीट्स तासरीट उम्मीद है आपको हमारा प्रोग्राम पसंद आया होगा, आज का एपिसरड आपको कैसा लगा, आपकी फीडबाइक का हमें इतजार रहेगा, इजाज़त दीजिए आप से मुलकाद होगी बहुत जाद अगले प्रोग्राम में देखते रहिए दिल अपना पाकिस् हमसे है जहाँ